So hi friend, good afternoon. आज हम pnc का पार्ट थर्ड करने वाले हैं, ठीक है। फ्रेंड्स, pnc के दो पार्ट आ चुके हैं, उनको पहले देख लीजिएगा तभी ये थर्ड पार्ट देखिएगा। उन दोनों वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल चुका हूं। अ, थोड़े लेंदी वीडियोस हैं बट कंटिन्यूसली देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियोस, एग्जामिनेशंस के लिए बहुत जरूरी है, देखिएगा, फिर थर्ड पार्ट लीजिएगा। तो permutations का फ्रेंड एक छोटा सा टॉपिक रह गया था जिसका नाम है Circular Permutations, जो आज हम करने वाले हैं। इसके बाद परमुटेशन खत्म हो जाएगा एंड परमुटेशन थोड़ा लेंदी है एज कंपेयर टू कॉम्बिनेशन। कल हम कॉम्बिनेशन स्टार्ट करेंगे, वो तो I think एक वीडियो में हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से कल pnc पूरा, परसों एक प्रैक्टिस वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं एक्चुअल एग्जाम वाले क्वेश्चन लाऊंगा आपके लिए, pnc वाले, कैट, जैट, स्नैप, बैंक, एसएससी, उसके बाद जितने भी एग्जाम्स हैं उन सबसे मिक्स करके क्वेश्चन लाऊंगा आपके लिए ताकि प्रैक्टिस पूरी हो जाए। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज परमुटेशन पूरा कर लेते हैं, कल से कॉम्बिनेशन चालू करेंगे। ये छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है, ये टॉपिक बहुत छोटा है, मुश्किल से दो तीन फॉर्मूले और एक कॉन्सेप्ट है इसमें, बट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनर्स का one of the favourite segment है ये, और इसके सवाल बड़े इजी से आते हैं। छोटी सी ट्रिक अगर वो लगा दी तो आपका आंसर पांच सेकंड में आ जाएगा, वरना पक्का गलत आंसर आएगा, ठीक है। तो it is small but very important topic जो हम आज कवर करेंगे, एंड then permutations complete, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहले देखते हैं कि फ्रेंड्स अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, सर्कुलर से मतलब क्या हो गया हमारा, मतलब how does it change the entire concept, उस क्वेश्चन पैटर्न को पहले समझते हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखिएगा, अ, ये क्वेश्चन तो आपने पहले इस पैटर्न के देखे हैं कल के वीडियो में। Find the number of ways in which eight students can be arranged. ये तो आप जानते हो आंसर क्या होता है, एट फैक्टोरियल। अगर आपको एन बच्चों को जमाना है, ऑब्वियसली एट स्टूडेंट डिस्टिंक्ट होंगे, सेम तो होंगे नहीं ना। अगर आपको एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट को जमाना है, अरेंज करना है, तो the ways are n factorial. तो अगर आठ बच्चों को जमाना है तो आंसर एट फैक्टोरियल हो जाएगा। पर ध्यान दिया आपने कैसे जमाया यहाँ पे, you had eight places या एट चेयर्स जिसमें इन बच्चों को बिठा दिया हुआ आपने। पहली प्लेस में एक बच्चा बैठेगा, पर उस एक बच्चे के आठ केसेस हैं, एट पॉसिबिलिटीज, तो यहाँ एट आया, यहाँ सेवन आया, सिक्स, ऐसे करते करते यहाँ पे वन आ गया होगा। इसलिए आपने आंसर क्या बोल दिया, एट फैक्टोरियल, ठीक। पर आपने ध्यान दिया आपने अरेंजमेंट कैसे किया, लीनियरली, इनको एक लाइन में जमाया आपने, इसलिए आंसर आपका एट फैक्टोरियल या फिर एन फैक्टोरियल आ गया। अगर इन्हीं लोगों को मैं एक सर्कल में बिठाऊंगा तो फिर क्या फर्क पड़ेगा? कॉन्सेप्चुअली तो काम सेम होना चाहिए with a small difference. That small difference is the entire basis of this chapter, ठीक है। अब हम सेम काम करेंगे बट इनको एक लाइन में नहीं, एक सर्कल में जमाएंगे, और क्वेश्चन में क्या फर्क पड़ता है उस पर ध्यान दीजिएगा। I am saying, repeating the same question with that small change. देखिए सवाल, find the number of ways in which eight students can be arranged in a circular table. अब इस टेबल को सर्कुलर बनने से फर्क क्या पड़ गया वो बस ध्यान दे दीजिए एक बार। तो पहले हम क्या कर रहे थे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, these were the eight linear places. अब अगर यही काम मुझे सर्कल में करना है तो ये सर्कल मैंने बना दिया, ये सर्कुलर टेबल, इसमें हमने यूनिफॉर्मली आठ चेयर्स बना देते हैं। सिमेट्रिकल रहता है ऑब्वियसली यहाँ पे तो मामला आप जानते ही हैं। ये रही आठ चेयर्स। अब आठ बच्चे वही हैं, यहाँ पे मैं उन्हें लीनियरली जमा रहा हूँ, लीनियरली, और यहाँ पे सर्कुलर में जमा रहा हूँ। तो इन दोनों केसेस में फर्क क्या पड़ता है काउंटिंग में, बस मुझे ध्यान देना है। इस केस में आंसर कितना आता है, एन फैक्टोरियल, या फिर हम क्या बोलेंगे, एट फैक्टोरियल। अब ध्यान दीजिएगा एक बेसिक डिफरेंस। देखिए फ्रेंड्स, जब मैंने आठ बच्चों को इन बेंचेस पे जमाना शुरू किया तो यहाँ पे जितनी भी आठ बेंचेस हैं या एट प्लेसेस हैं, they are defined places, definite place है उनकी। मतलब किसी बच्चे को मैंने यहाँ बिठा दिया तो मैं बोल सकता हूँ, मैं क्या बोल सकता हूँ कि आप लेफ्ट से फर्स्ट प्लेस पे बैठ गए। किसी को यहाँ बिठा दिया तो मैं क्या बोल सकता हूँ, आप राइट से सेकंड प्लेस पे बैठ गए। यहाँ पे हर प्लेस, पूरी आठों प्लेसेस पहले से डिफाइंड होती है, ठीक है। पर सर्कल में ऐसा नहीं होता, ठीक। सर्कल में बताओ पहली प्लेस कौन सी है? There is no place. Circle का लीनियर की तरह स्टार्टिंग या एंड पॉइंट नहीं होता। सर्कल तो कंटिन्यूस होता है, उसका कोई स्टार्ट या कोई एंड नहीं होता। इसीलिए जब भी मैं किसी पहले इंसान को सर्कल में बिठाता हूँ, उसे मैं कहीं भी बिठा सकता हूँ, उसे आप सेपरेट या डिस्टिंक्ट केस नहीं मान सकते, क्योंकि सर्कल कहीं से शुरू और कहीं पे खत्म नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल, इस एक इंसान को जिसको मैंने लेफ्ट से फर्स्ट प्लेस पे बिठाया था, ठीक है, उसे सर्कल में कहाँ बिठाऊं? यहाँ बिठा दूँ तो केस मानोगे क्या? मान लो यहाँ नहीं बिठाता और यहाँ बिठा देता तो क्या अलग केस बनता क्या? नहीं। एक खाली सर्कुलर टेबल में कोई स्टार्टिंग या एंड पॉइंट तो है नहीं। There is no reference point, कोई भी रेफरेंस पॉइंट सर्कल में नहीं होता हमारे पास, इसलिए आप स्टार्टिंग पॉइंट किसी को नहीं मान सकते। इस एक बच्चे को यहाँ पे नहीं यहाँ बिठा दो आप, तो भी वो सेम ही माना जाएगा। It is a circle, it is a completely uniform thing, ठीक। इसीलिए सर्कल में जब हम किसी पहले इंसान को बिठाते हैं उसको सेपरेट केस नहीं मान सकते। जो हम यहाँ मानते थे कि पहले इंसान के लिए भी एट पॉसिबल केसेस हैं कि लेफ्ट से पहली जगह पे आठ लोग बैठ सकते हैं, फिर सात, फिर छह, और ये करते करते हम वन तक आते थे, इसलिए हमारा आंसर एट फैक्टोरियल आता था। पर यहाँ पे पहली प्लेस पे बिठाने के लिए जो इंसान है उसको आप सेपरेट एट केसेस नहीं मान सकते, because वो कहीं भी बैठे उसको आप अलग नहीं मानोगे। Circle is a uniform figure. तो पहला डिफरेंस तो यहाँ आ गया। अब क्या होगा देख लीजिए। अब मैं आपको एक फाइनल बात बताता हूँ, फिर हमारी कहानी यहाँ पे खत्म हो जाएगी। तो मैं ये मानता हूँ कि मैंने जो एक इंसान को बिठाना है पहले बार, उसको मैं यहाँ बिठा दिया, तो हम आठ दोस्त थे, एक फ्रेंड यहाँ बैठ चुका है। अब इस सर्कल में इस इंसान के बैठने के बाद क्या फर्क पड़ा? अब इसकी रेफरेंसिंग हो चुकी है। अब इस सर्कल में स्टार्टिंग और एंड पॉइंट आ चुका है, अब इस सर्कल का रेफरेंस आ चुका है। अब यहाँ की बची हुई सात प्लेस का रेफरेंस पॉइंट है। कैसे?
अगर मैं दूसरा इंसान हूं जो बैठने वाला हूं और मैं यहां बैठ गया, क्या मेरी प्लेस डिफाइंड है? बिल्कुल है। मैं इस इंसान के एक राइट में हूं, ये जगह इस इंसान के दो राइट में है, ये जगह इस इंसान के एक लेफ्ट में है, ये जगह इस इंसान के दो लेफ्ट में है, ये जगह इस इंसान के डायगनली अपोजिट है। अब सर्कल में विदाउट रेफरेंस या विदाउट बेंचमार्क कुछ भी नहीं रहा, अब यहां पे सारे बेंचमार्क्स हैं। मतलब अब ये बिल्कुल लीनियर की तरह बन चुका है, समझे कि लीनियर में भी बेंचमार्क होते हैं। इसलिए सर्कल में आपको पहला इंसान बिना केस काउंटिंग के बिठाना पड़ता है, फिर उसके हर प्लेस के लिए रेफरेंसिंग आ जाती है, उसके बाद सर्कल बिल्कुल स्ट्रेट लाइन की तरह बिहेव करता है, अब कुछ फर्क रहा ही नहीं। तो अब आप लीनियर वाली कंडीशन लगा सकते हो, पर उस कंडीशन के लिए जगह कितनी बची, आठ या सात? सेवन, एक जगह कम होगी। क्यों कम हो गई? इसको बिठाने के लिए। इसलिए अब इसका आंसर क्या आएगा, एट फैक्टोरियल या seven factorial? Seven factorial answer आ गया, बस एक छोटा सा डिफरेंस रहा। तो ये माइनस वन के तो समझ गए ना, अगर आप एन लोगों को लीनियरली बिठा रहे हैं तो आंसर is N factorial, पर अगर आप एन लोगों को सर्कुलर बिठा रहे हैं तो आपका आंसर होता है एन माइनस वन का फैक्टोरियल। और माइनस वन क्यों करते हैं? रेफरेंसिंग बनाने के लिए पहले पर्सन को बिठा के पूरा एक्सप्लेन में कर चुका हूं, बस और कोई डिफरेंस नहीं होता, एज सिंपल एज that. समझ गए? चलिए, तो सर्कल में बस इतनी कहानी है। एक छोटा सब केस और बनता है, वो और सुन लो, then that issue is done. छोटा सा एग्जांपल और। चलिए अब एक बहुत ध्यान से बात सुनना, एक छोटा सा सब टॉपिक बनता है यहाँ पे जो एग्जामिनर्स का फेवरेट बन चुका है, वो ध्यान देना पड़ेगा। अब एक बात बताइए, आप लोग आठ दोस्त बैठे हुए हैं डिनर करने के लिए एक टेबल पे, ठीक है, और आप सर्कुलर तरीके से बैठ गए। अगर आप आठ लोग सर्कल में बैठ रहे हैं तो आंसर कितना हो गया, सेवन फैक्टोरियल, माइनस वन करना पड़ेगा, ठीक है। अब आपके अरेंजमेंट को अगर मैं ऊपर से देखता हूं आप लोग को बैठा हुआ, पहले मैं आप लोगों को क्लॉकवाइज देख रहा हूं और फिर मैं आप लोग को एंटी क्लॉकवाइज देख रहा हूं, मुझे अरेंजमेंट में फर्क दिखेगा ना। जब मैं क्लॉकवाइज देख रहा हूं तो मुझे पहले, मुझे पहले ये इंसान दिखाई देगा, ऊपर से देख रहा हूं, फिर ये इंसान दिखाई देगा, फिर ये दिखाई देगा, फिर ये, तो मतलब मैं ऐसे देखूंगा। जब मैं एंटी क्लॉकवाइज देख रहा हूं तो मुझे पहले ये इंसान दिखाई देगा, फिर ये, तो मतलब जब मैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज देखता हूं तो फिर मुझे अलग केस दिखाई देता है, मतलब दोनों केस में केस सेम तो है नहीं, ऑर्डर अलग है। इसलिए जब हम किसी स्टूडेंट को बिठाते हैं, इंसानों को बिठाते हैं, तो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज सिमेट्री नहीं होती। क्लॉकवाइज अलग लोग दिखेंगे, ऑर्डर दिखेगा, एंटी क्लॉकवाइज अलग लोग ऑर्डर दिखेगा, इसलिए दोनों सिमेट्रिकल नहीं होते। बट सर्कुलर में कुछ केस ऐसे बनते हैं जहां पर there is a symmetricity, मतलब वहां पे सर्कुलर अरेंजमेंट तो होता है, पर चाहे क्लॉकवाइज जाओ या एंटी क्लॉकवाइज, अरेंजमेंट सेम होता है। इसलिए हमें वहां पे हाफ करना पड़ता है, because एक सिमेट्रिसिटी है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में। और वो पता है कब होता है, वो देख लीजिए। तो अब देखो दोनों केस बता रहा हूं मैं आपको, अब यहां पे कहानी खत्म हो जाएगी। सर्कुलर वाले की बात कर रहा हूं। फर्स्ट केस क्या है, when clockwise and anti clockwise, एक सेकेंड, एंटी क्लॉकवाइज लिखना पड़ेगा, सॉरी मैं क्लॉक लिखना भूल गया, जस्ट गिव मी अ मिनट। हाँ अब लिखते हैं। सो, पहला केस क्या है जो हम अभी स्टूडेंट वाला कर रहे थे कि clockwise and anti clockwise, anti clockwise arrangement are distinct, are distinct. तो जैसे स्टूडेंट का एग्जांपल मैंने दिया जो अभी हमने सॉल्व किया था, तो अगर आठ बच्चे बैठे हैं या एन बच्चे बैठे हैं और आपने बिठा दिया तो कितना अरेंजमेंट होते हैं सर्कुलर में, एन माइनस वन फैक्टोरियल। और जब क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डिस्टिंक्ट है, मतलब सेम नहीं है, तो आंसर उतना ही रहता है, कुछ आपको नया कुछ करने की जरूरत नहीं है। पर यहीं पर कुछ ऐसे केसेस जहाँ पे clockwise, clockwise and anti clockwise, anti clockwise arrangement, arrangement मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आर सेम. अगर ये सेम हो गए तो अरेंजमेंट तो करोगे आप किस तरह से, एन माइनस वन फैक्टोरियल से। पर आप उस चीज को, एग्जांपल भी दूँगा अभी, चिंता मत करिए, आप उस चीज को क्लॉकवाइज देखो या एंटी क्लॉकवाइज देखो, आपको सेम चीज दिखाई देगी, ठीक है। तो इसको आप दो नहीं मान सकते, आपको हाफ करना पड़ेगा मामला। तो जितने भी केस माने हैं वो आपस में सिमेट्रिकल हो रहे हैं, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, तो आपको इस डबल काउंटिंग को हटाने के लिए अपॉन टू करना पड़ता है, बस this is the only change, बाकी सब सेम रहेगा। अब सवाल ये उठता है कि स्टूडेंट्स आपने जमाए तो वो तो फर्स्ट केस वाला बन गया, ऐसे कौन से केस होते हैं जहाँ पे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज चीजें सेम हो जाती हैं? वो ये होते हैं जब हम पता है किसकी बात करते हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ नेकलेस की। नेकलेस में जो मोती लगते हैं, अब मैंने नेकलेस बना के बिछा दिया, इस नेकलेस को अगर मैं क्लॉकवाइज देखूँगा या एंटी क्लॉकवाइज देखूँगा तो मुझे यह बताइए कि आपको अलग दिखेगा? नेकलेस के दोनों तरफ से अलग दिखता है? नहीं दिखता ना। इसलिए ऐसे केसेस में आपको एन माइनस वन फैक्टोरियल तो करना ही पड़ता है, अपॉन टू भी करना पड़ता है, because clockwise and anti clockwise arrangements are same. तो जब भी नेकलेस की बात हो या बीड्स की बात हो, बीड्स, बीड्स क्या होते हैं? वो मोती जो आप नेकलेस में लगाते हो ना, उस मोती को बीड्स बोलते हैं। तो जब भी नेकलेस वर्ड मिले या बीड वर्ड मिले, इन दोनों वर्ड्स के मिलने पर, या मतलब कोई भी और ऐसा वर्ड यूज कर ले जहाँ पे कुछ you know ornament type कहानी बन जाए आपकी, ठीक है, जैसे कोई फूलों की माला बना दी, मतलब जहाँ पे भी माला या नेकलेस या बीड से कुछ बन रहा है वहाँ पे ये केस अक्सर आ जाता है। करना क्या है, सर्कुलर की तरह डील करो, बस अपॉन टू कर देना, ठीक है। और ये क्वेश्चन अक्सर एनी वर्ड से आते हैं, नेकलेस हो जाएगा, बीड हो जाएगा, कई जगह गार्लैंड वर्ड को भी यूज किया, पर ज्यादातर नेकलेस और बीड वर्ड देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से जेम का भी नेकलेस बना सकता है, पर मेनली ये दो कीवर्ड्स है। तो किसी भी सवाल में नेकलेस या बीड्स वर्ड अगर मिलता है या कुछ सिमिलर वर्ड मिलता है जहाँ पे आप सर्कुलर काम कर रहे हैं, तो वैसा ही करिए। कैसा करिए, एन माइनस वन फैक्टोरियल, बस एक काम कर देना, कौन सा काम, अपॉन टू कर देना। तो सर्कुलर में पहला केस ये बनता है जहाँ पे जनरली इंसान बैठते हैं सर्कुलर टेबल पे, दूसरा केस ये नेकलेस और बीड वाला बनता है, बस अपॉन टू का डिफरेंस आता है। सर्कुलर में दो ही केस हैं बस, दैट्स ऑल, और कुछ नहीं। सवाल देखिए, Find the number of ways in which 15 beads can be arranged in the necklace. आपको बीड और नेकलेस मिल गया, अब बताइए। पहले तो माइनस वन करना है बिकॉज सर्कुलर की बात हो रही है भाई, नेकलेस सर्कुलर ही होता है, ठीक है। तो फिर आपको 15 माइनस वन करना पड़ेगा, 14 फैक्टोरियल। आंसर 14 फैक्टोरियल है, 14 फैक्टोरियल अपॉन 2 है, 14 फैक्टोरियल अपॉन 2, बस इतना ही काम करना है, ठीक है। अब देखो अंतर, अगर यहां 15 बच्चे बैठे होते, 15 students in a linear way, तो आंसर क्या होता, 15 फैक्टोरियल। अगर यहां 15 बच्चे बैठे होते हैं सर्कुलर टेबल पे, 15 बच्चे नॉट बीड्स, सर्कुलर टेबल में, तो आंसर क्या होता, 15 फैक्टोरियल या 14 फैक्टोरियल, 14 फैक्टोरियल। और अगर ये 15 बच्चे नहीं है, बीड्स से जो नेकलेस में लग रहे हैं, तो आंसर 14 फैक्टोरियल है, 14 फैक्टोरियल अपॉन 2 है, बस अपॉन 2 और करना पड़ेगा, वी आर डन। तो this is the linear case, this is the circular case and this is the symmetrical circular case, जिसमें कीवर्ड्स हैं बीड और नेकलेस। बस सर्कुलर में इससे ज्यादा घुमा के नहीं पूछेगा आपसे, इतना ही सवाल आएगा। जब मैं थोड़े प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराऊंगा जिसमें कुछ सवाल ऐसे बनते हैं जहां पे लीनियर, सर्कुलर और कॉम्बिनेशन साथ में आते हैं, पर वो मैं कॉम्बिनेशन का बता पाऊंगा आपको, पर कॉन्सेप्ट उसमें सर्कुलर का सेम रहता है। तो कंबाइंड सवाल कुछ हम थर्ड इसके दो क्लास बाद देखेंगे, बट सर्कुलर का मेन काम यहाँ पे पूरा हो जाता है। अब कॉम्बिनेशन सवाल में जब सर्कुलर लगेगा तो ऐसे ही लगेगा, नो चेंजेस, ठीक है। तो बस फ्रेंड्स आज मुझे इतनी बात बतानी थी आपको, लीनियर, सर्कुलर, सिमेट्रिकल, सर्कुलर, बस। और यहां पर सर्कुलर में कुछ नहीं बनता, कितनी सिंपल बात है, पर इसका जो एक छोटा सा चेंज है, बिकॉज जब भी क्वेश्चन पूछेगा तो ऑप्शन में तीनों होंगे और कंफ्यूज होना बड़ा आसान होता है, पर अब कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो गया ना, अब कंफ्यूज नहीं हो गया। इतनी बात बतानी थी। अब हमारा परमुटेशन यहां पूरा हो जाता है। कल हम कॉम्बिनेशन कोशिश करेंगे पूरा कर लें, होपफुली क्लास में हो जाएगा, और फिर एक प्रैक्टिस क्लास जिसमें practice questions along with the exact exam questions और pnc पूरा। पर रिक्वेस्ट है आपसे, कल के वीडियो से पहले pnc के 1, 2 और ये थर्ड वाला पूरा देख लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। कोई भी पार्ट मिस मत करना, क्योंकि हर पार्ट बहुत सोच के रखा है मैंने, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं इसलिए रखा है, कोई पार्ट मिस मत करना, ठीक है। Thank you, have a nice day.